नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Ohdar farm में। किसान भाई, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मेरा पीछे जो है सरसों का पूरा खेत है किसान भाई, सरसों और आलू को मिक्स करके लगाया हुआ है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप सरसों का खेती आप कैसे ले सकते हैं दिसंबर का माह में। दिसंबर का माह किसान भाई सरसों का खेती के लिए जितना भी आपका दाल वाला जो सब्जी हो जाता है, जैसे मटर हो गया, सरसों हो गया किसान भाई, चना हो गया, ये सब के लिए बहुत अच्छा रहता है, बहुत अच्छा माना जाता है। आप लोग देख सकते हैं इसका जो हाइट है किसान भाई बहुत अच्छा अभी ग्रोथ में है। तो आपको बताएंगे इस वीडियो में कि आप कैसे सरसों का आप बहुत अच्छा तरीका से इसका खेती ले सकते हैं और अच्छा पैदावार ले सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें किसान भाई, इसका जो वैरायटी है ये देसी वैरायटी नहीं है किसान भाई, ये हाइब्रिड वैरायटी है। देसी वैरायटी रहता है तो इसका जो हाइट देख रहे हैं किसान भाइयों, ये जो हाइट है ये अभी कम हो जाता है, इसका हाइट अभी बहुत नीचे तक जाता है। हाइब्रिड है इसके वजह से ये बहुत ऊंचा तक जा रहा है, जिसके कारण इसमें फलियां भी बहुत ज़्यादा आता है। तो ये एन पी के करके एक वैरायटी है किसान भाइयों, अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग वैरायटी मिलता है। ये हमारे क्षेत्र में इसका जो वैरायटी है इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। आप भी कोशिश करिए कि आपका जो क्षेत्र है उधर कौन सा वैरायटी मिलता है, क्या रेट है, कैसे पैदावार होता है, तमाम चीज़ों के बारे में आप पता कर लीजिए, उसके बाद ही आप वैरायटी का चुनाव करें। क्योंकि हम जो बताएंगे वैरायटी वो हो सकता है आपके क्षेत्र में ना हो, उतना अच्छा रिजल्ट ना मिले। तो आप लोग ध्यान रखिए इस बात का कि आप लोग वैरायटी का चुनाव अपना क्षेत्र के आधार पर ही कीजिए। पहले बात करें इसका जो खेती की, तो आप लोग ये जो पीछे में देख सकते हैं किसान भाई, ये जो पूरा जो एरिया है किसान भाई, ये जो पूरा एरिया है ये आलू का खेत है। आलू का खेत में किसान भाई इसको जो साइड में लगाया हुआ है, क्योंकि अगर आप पूरा खेत में एक एकड़ के हिसाब से पूरा खेत में आप सरसों का बुआई कर रहे हैं तो पूरा आपको खेत को खाली करना पड़ेगा। अगर आप देख सकते हैं ये एक साथ दो तीन सब्जी लगाया हुआ है। आप लोग नीचे देख सकते हैं, नीचे ध्यान से देखेंगे तो आपको मूली मिल जाएगा। आपको यहाँ तीन तरह का सब्जी को एक साथ करके लगाया हुआ है, जैसे आलू है, मूली है और ये सरसों है किसान भाई। तीनों को सरसों क्या होता है, सरसों आपका ऊपर चला जाता है और आलू जब तैयार होता है उससे पहले आपका मूली रिटर्न देना स्टार्ट हो जाता है। तो किसान, बहुत सारे किसान ऐसे करते हैं कि वो तरह तरह के अपना जो तकनीक है वो अपनाते रहते हैं और जो मुनाफा है वो अच्छा खासा लेते रहते हैं। सरसों सिर्फ आप लेना चाह रहे हैं किसान भाई अपना पूरा खेत में, तो आप सरसों को बस ले सकते हैं। उसके लिए आप पूरा खेत को तो अच्छा तरीका से आप पहले जुताई कर लीजिए। जुताई करने के बाद पाटा मार करके पूरा खेत को किसान भाई आपको समतल कर लेना है। समतल करने के बाद अगर आपको क्यारी बनाना चाह रहे हैं तो क्यारी बना सकते हैं, या फिर आप पूरा बेड में आप जो स्प्रिंकलर करके आता है किसान भाई, जो फुहारा टाइप में पानी का छिड़काव करता है, वैसे में आप ले सकते हैं। या फिर आप किसान भाइयों आप क्यारी में ही इसका सबसे अच्छा रहता है, क्योंकि क्यारी आप बनाएंगे, जैसे आप पीछे देख सकते हैं किसान भाइयों, ये जो दूरी को आप देख सकते हैं, ये दूरी है, ये पूरा क्यारी में है। तो क्यारी में सिंचाई करने में आसानी होता है, क्योंकि क्यारी में आप एक बार में पानी छोड़ते हैं, जैसे गेहूं में आप पानी देते हैं उस टाइप में अगर आप सरसों में भी पानी दे रहे हैं तो आपको कम खर्चा लगेगा। सबसे पहले तो आपको जो मेहनत है वो कम लगेगा, लेबर कम लगेगा, तो आपका जो रेट है किसान भाइयों, जैसे कि आपका जो लागत लग रहा है वो आपका कम लगेगा। लागत कम लगेगा तो किसान भाई जो मुनाफा वो ज़्यादा होगा। जो फसल है किसान भाइयों ये तीन महीना का रहता है, जैसे नब्बे दिन, सौ दिन, एक सौ बीस दिन का ये रहता है। जो वैरायटी आप लेंगे उसी हिसाब से ये पूरा रहता है। तो आप लोग कोशिश करिए वैरायटी चुनाव करके आप दिसंबर का जो लास्ट है, जनवरी का शुरुआत है किसान भाई, इसमें आप सरसों का खेती एक बार ज़रूर करें, आपको बहुत अच्छा मुनाफा मिलेगा। तो किसान भाई बात करें इसको किसी प्रकार का कोई भी इसमें और खर्चा नहीं लगता है। एक बार आप बुआई कर दीजिए, बुआई करने के बाद आपको सिंचाई करते जाना है। सिंचाई कर रहे हैं तो उसके बाद किसान भाई उसमें आप खाद की बात करें तो आप जुताई के टाइम भी दे सकते हैं, क्योंकि इसमें निराई गुड़ाई होता नहीं है किसान भाई। निराई गुड़ाई नहीं होगा तो आपका जो खाद है वो शुरुआत में ही लग जाएगा, या फिर आप सिंचाई कर रहे हैं तो सिंचाई करने के बाद जैसे आपका खेत पूरा गीला रहता है उस टाइम में भी आप इसमें खाद डाल सकते हैं। तो खाद की बात करें तो एक एकड़ के हिसाब से आप पंद्रह के जी डी ए पी ले सकते हैं, जो बड़ा वाला पैकेट आप देख सकते हैं, और पंद्रह के जी जो यूरिया होता है किसान भाइयों वो ले सकते हैं। एक एकड़ के हिसाब से आप शुरुआत में ले सकते हैं। अगर आप एक ही बार देना चाह रहे हैं तो एकड़ के हिसाब से अगर आप खाद शुरुआत में ही डाल रहे हैं तो आपको ज़्यादा खाद दे देंगे तो आपका जो ग्रोथ है वो कम हो जाएगा, आपका जो सरसों का जो बीज है वो ग्रोथ होने में टाइम लगेगा किसान भाइयों, और गल भी सकता है। इसीलिए आधा आधा करके दिया जाता है। शुरुआत में आप आधा डालिए, उसके बाद जैसे आपका जैसे सरसों निकल रहा है, जैसे इस टाइप से अभी है, इसमें अभी फलियां लगना स्टार्ट हो रहा है, फूल बस आया है, फलियां नहीं लगा है। इसका जो देसी वाला जो वैरायटी है उसमें फलियां आ रहा है। तो किसान भाई जब इस टाइम के रहता है तब इस टाइम में आप सिंचाई करने के बाद आप उसमें दे सकते हैं खाद को। आधा खाद आप शुरुआत में डालें, पंद्रह के जी डी ए पी, पंद्रह के जी यूरिया और पोटास अगर आप डाल रहे हैं किसान भाइयों तो वो भी अच्छा है। अगर आपका खेत में गोबर खाद का कमी है, अगर आपका पत्ता जो है, जो सरसों का जो पत्ता है वो पीला टाइप में हो रहा है किसान भाइयों, तो आप उसमें गोबर खाद जैसे जिंक का कमी हो जाता है उसके वजह से होता है, तो आप लोग ये सब खाद को डालिए और उसके बाद आप एक बार सरसों का खेती कीजिए दिसंबर का माह में। तो उम्मीद करते हैं किसान भाई इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ सीखने के लिए मिला। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसान भाई अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।